हालो जी वेलकम टू माई चैनल मेरा नाम है प्रियांका और आज के वीडियो में मैं आपके साथ मेरे एरिंग कलेक्शन शेयर करना चाहती हूँ सो दिवाली बहुत ही पास है और हो सकता है आपको इस वीडियो से आपके लिए एरिंग चूज करना नोड़ा सा इसी हो जाए ओके हमारा एरिंग नंबर वन जस्ट अ क्लोज लुक मैं आपको पाहन कर दिखाती हूँ यहां पर अगर आप लाएंगा या साड़ी पाहने वाले हैं तो इस टाइप का एरिंग आपके लिए बहुत ही अच्छा रहेंगा मेरा जो नेक्स्ट यरिंग सेट है वो उन्हीं लोगों के लिए है जो हेवी लुकेंग पाहना चाहते हैं बद लाइट वेट यह हमारा लाइट वेट वाला जूम के आप्शन है सो संसेटेव यह या पिर आप लाइट वेट लुक लाइट करता है लाइट यह आप इस टाइप का एरिंग खरीज सकता है सो यह परफेक्ट कॉमिनेशन होता है जिनका फेस थोड़ा सा छोटा है मेरी तरह क्योंकि यह जूम की बहुत ही विजिबल होती है बट आट अट असें ताइम यह आपके फेस को ओवर कमने करते हैं चलता है माई नेक्स्ट एरिंग की तरफ सो अगर आप वेस्टर पैन रहे है या इंडो वेस्टर फ्यूजिन टाइप क्लोधिंग पैन रहे है दिवाली पे तो आप कुछ इस तरीके का भी ले सकते हैं आपको बस उसे राइट पैरिंग करनी होगी बाट लुक्स वाइज यह कुछ ऐसा लगता है फ्रम फ्रंट और साइट ओके नेक्स्ट एरिंग कुछ लाइट पैन्द है क्योंकि आप देख सकते हो मेरे कान अलुडी लाल पढ़ना शुरू हो जुक्ए है तो अगर आप वेस्टरन टॉप एंडर या फिर आप इंडो वेस्टरन खोदिंग कर रहें तो यह वाली यहरिंग्स भी आपकी फेस पेब बहुत अच्छे लगेंगे स्ट्राइप की यहरिंग्स बहुत ही एलिगेंट लगता है तो अगर आप उस टाइप की क्लोदिंग क रहे हैं जहां भी आपको ग्रेस चाहिए एलिगंस चाहिए तो आप इस टाइप की एरिंग्स को ज़रूर पहने एंद इस पूरा पर्ल है ये बहुत ही प्यार जाएप्शन है इंडो-वेस्टर्न, वेस्टर्न, कुछ साडियों के लिए बहुत साडियों के लिए हैं कुछ कुछ कुर्थी शूट्स के लिए अगर आप पहना चाहते हैं तो आप इसको modern tops के साथ, crop tops के साथ पैन सकते हैं, यह बहुत ही अच्छा लगेगा, नेक्स्ट एर राइं, यह स्टर्ट स्टाइल में है, आपका एर का होल मेरी तरह थोड़ा सा लंबा है, खिचा हुआ है, तो आप इस टाइब के एरिंग पैन सकते हैं, विकिस यह उस होल को कव करता है, so yeah, that's it, please मेरे चैनल को subscribe कर दीजे, अगर आपने इस वीडियो को enjoy किया या आपको helpful लगा, please hit the like button, leave the comments, and yeah, that's it, I hope to see you soon guys, thank you, bye-bye.